ओम शांति। आज पत्र पुष्प का तीसरा क्लास है हमारी त्रिमूर्ति दादियों के अमृत वचन में। आज के अमृत वचन हम सुनेंगे परम आदरणीय दादी Prakashmani जी के। और दादी के क्लास का टॉपिक है देह भान रूपी कांटों के क्राउन को छोड़ लाइट का क्राउन धारण करो। देह भान रूपी कांटों के क्राउन को छोड़ लाइट का क्राउन धारण करो, लाइट के ताजधारी बनो। तो ये लाइट का क्राउन धारण करने के लिए हमें अपने पुरुषार्थ में किन सूक्ष्मताओं का ध्यान देना है, देहभान को तोड़ने के लिए क्या पुरुषार्थ करना है, उसके लिए दादी ने बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स बताए हैं। तो सुनते हैं दादी Prakashmani जी के अमृत वचन। दादी जी कहती हैं, बाबा ने कहा, चिरंजीवी बच्चे, माया जीत बच्चे, अब हमें वरदान मिल गया तो माया वार कर नहीं सकती। हमारी आंखों में बाबा बैठा है, हम तो कल जाकर शहजादे बनेंगे, हम कल जाकर मिचनू छोटा बच्चा बनेंगे। हमें तो नई दुनिया में जाना है, हमें तो ऐसा सुंदर देवता बनना है। हम तो वो मूर्तियां हैं जिनका मंदिर में गायन पूजन होता है। हमें ये देह देखनी ही नहीं है, हमें तो बाबा की वो दरबार दिखाई देती, ये लाइट का क्राउन सब पर दिखाई देता है। देखो दादी की दृष्टि कितनी ऊंची है, दादी किस तरह के नज़ारे अपनी दृष्टि से देखती है। ये देह तो दादी कहती है हमको दिखाई ही नहीं पड़ती है, लेकिन हर एक आत्मा लाइट का ताजधारी दिखाई देती है। अभी हम सबको लाइट के घर जाना है। हर एक के मस्तक पर लाइट की थाली घूमती हुई देखो तो ये देह दिखाई ही नहीं देगी। हम बाबा के बच्चे आत्मा हैं, आत्मा लाइट है। उस लाइट के क्राउन को छोड़ देह अभिमान में क्यों आते? लाइट के क्राउन को देखो तो देह भान छूट जाएगा। देह का क्राउन कांटों का क्राउन है, लाइट का क्राउन हल्का शीतल कर देता है। हम लाइट हाउस हैं, हमें सबको राह दिखानी है, सबकी रूहों को राहत देनी है। राहत देने वाले ने हमें राहत दी है। मैं कैसे कहूँ कि मुझे राहत नहीं है?
हम तो रूहानी राहत देने वाले राही हैं, सबको लाइट देनी है। ऐसी स्थिति में रहो तो बाकी सब स्थितियां खत्म हो जाएगी। जो खुद सबको लाइट देने वाला है वो कैसे कहेगा कि मैं तो उलझा हुआ हूँ, मुझे तो रास्ता पता नहीं है। जो खुद लाइट हाउस है वो तो सबको रास्ता दिखाएगा ना, सबको राह बताएगा। काम महाशत्रु के संकल्पों को डोंट केयर करो, तूफानों में नहीं आओ। विकल्पों पर अटेंशन ही क्यों देते हो? अगर अटेंशन देंगे तो और ज्यादा आएंगे। मैं ज्ञान सूर्य का बेटा किचड़े को खत्म करने वाला हूं। क्या स्वमान लेना है? मैं ज्ञान सूर्य का बेटा हूं, किचड़े को खत्म करने वाला हूं। मेरे पास माया का किचड़ा आ नहीं सकता। अगर उसको देखेंगे, हाथ लगाएंगे तो आ जाएगा। अगर संकल्प आए तो किनारा कर लो। अगर वह नींद फिटाए तो, तो क्या करेंगे? आप योग में बैठ जाओ, लेख लिखो, विचार सागर मंथन करो। ऐसा नहीं वो किचड़े की बातें जो आ रही है हम उन पर अटेंशन देने लग जाएं, लेकिन उसके विपरीत दादी कहती है योग में बैठो, चलो योग में मन नहीं लग रहा है, कुछ अच्छा लिखो, सुनो, पढ़ो, विचार करो, तो ऑटोमेटिक वो बातें खत्म हो जाएगी। आप बाबा को कमजोरी की बातें मत सुनाओ। निर्बलता खत्म हुई क्योंकि हम मास्टर सर्वशक्तिवान हैं। अगर आप सोचेंगे कि माया हैरान करती है तो करेगी, लेकिन संकल्प में दृढ़ता रखो कि माया आ नहीं सकती तो भाग जाएगी। आप अपनी मस्ती में रहो तो सब पुरानी बातें खत्म हो जाएगी। बाबा से सर्व संबंध जोड़ो, बाबा की मस्ती में मस्त रहो। Busy life is the good life. जीवन में अपने आप को जितना जो बिजी रखता है उतना व्यर्थ से मुक्त बनता है। और विशेष बाबा ने तो कहा है ब्राह्मण जीवन में अगर माया को आने का चांस मिलता है तो उसका कारण है आप खाली हो, मन बुद्धि फ्री है तो माया आती है। इसीलिए बिजी रखना है। बिजी रहेंगे तो सब इजी हो जाएगा। बिजी तो इजी। पढ़ाई और सर्विस में बिजी रहो। भाव स्वभाव के नाज नखरे छोड़ दो, वो भी आपकी वृत्तियों को खराब करते हैं। प्यार करना है तो एक बाबा को, शक्ति लेनी है तो एक बाबा से, बाकी किसी से प्यार लेने की इच्छा नहीं रखनी है।
अगर कुछ भी मुझे लेना है तो सिर्फ मेरे बाबा से लेना है, बाकी किसी से कुछ भी। बाबा तो कहता है सूक्ष्म में भी कुछ लेने की इच्छा नहीं रखना है। बाबा से प्यार लो, किसी देहधारी के प्यार की इच्छा मत रखो। हमें तो लेके सहारा बाबा का विश्व का कल्याण करना है। ऐसे विश्व का निर्माण करने वाले क्या खुद का निर्माण नहीं कर सकते? मैं जो चाहूं जैसे चाहूं खुद को बनाना मेरे हाथ में है। मैं चाहूं तो अपना जीवन सफल बनाऊं, शक्तिशाली बनाऊं, और मैं चाहूं तो कमजोरी में आकर, व्यर्थ संकल्प में आकर अपना अमूल्य समय गंवाऊं। ये तो अपने हाथ में है ना। तो जो विश्व का नव निर्माण करने वाले हैं, क्या वो खुद का श्रेष्ठ निर्माण नहीं कर सकते? दादी पूछ रही है। ये है ही तमो प्रधान दुनिया, इसकी शिकायत मत करो। जहां है ही सब कुछ शिकायत का ही समय, बातें, समस्याएं, परिस्थितियों का ही युग है, उसकी क्या शिकायत करना। हमें कोई सड़ा हुआ चोला पहनना ही नहीं है। ये सड़ा हुआ मरा हुआ वस्त्र है। शरीर सड़ा हुआ है, मरा पड़ा है, आप उसकी शिकायत क्यों करते हो? ये तो है ही निर्बल। निर्बल की शिकायत थोड़ी की जाती है। जिसमें बल ही नहीं है उसकी क्या शिकायत करना। मैं हूं मास्टर सर्वशक्तिमान और कहूं कि ये छोटी सी माया वार करती है। चींटी महारथी को सुला दे तो क्या कहेंगे? उससे अपनी संभाल रखो। इस पुरानी दुनिया को देखो ही नहीं, सुनो ही नहीं। अपनी संभाल करना है। संग दोष एक दो को बहुत गिराता है। मेरा संगी एक बाबा है, उसको साथ रखो तो दोस्तों का साथ नहीं खींचेगा। प्यारे सबके बनो, लेकिन प्रिय किसी को नहीं बनाओ, क्योंकि जिसको आप अपना प्रिय बनाओगे घड़ी घड़ी बुद्धि उसकी तरफ भागेगी, उसकी याद आपको आती रहेगी। इसलिए दादी कहती है, भले आप सबके प्यारे बनो, लेकिन अपना खास प्रिय किसी को भी नहीं बनाओ। प्रिय एक बाबा को बनाओ तो सब तुम्हारे प्यारे रहेंगे। प्यार सबको करना है, लेकिन किसके लिए प्यारे नहीं बनना है। किसके लिए प्यारे बनेंगे तो हद आ जाएगी। प्यारा बनना है एक का, बाकी सबसे न्यारा बनो। किसी के प्यार की आश नहीं रखनी है। बस एक बाबा से आश हो और किसी के प्यार की आश नहीं रखनी। सदा एक साथी के साथ रहो तो और किसी के संग का रंग नहीं लगेगा।
बाबा का संग मुझे सबको लगाना है, मुझे किसी का संग आकर्षण नहीं कर सकता, ये दावा करो। मुझे बाबा ने कर्म योगी, शीतल योगी बनाया है, लेकिन गर्म योगी नहीं बनो। हमारा टाइटल है कर्म योगी, शीतल योगी, गर्म योगी नहीं। हमारे मस्तक पर बाबा का हाथ है, हमारा मस्तक शीतल हो गया, फिर गर्मी कौन सी? मीठे बाबा ने कहा, ओ मेरे मीठे सिकी लदे बच्चे, ऐसा कहते ही उसने हमें शीतल बना दिया। क्रोध अग्नि सदा के लिए समाप्त कर दी। जो भी विकारों की आग थी बाबा ने समाप्त कर दी। बाबा ने कहा, ओ मेरे मीठे सिकी लदे बच्चे, फिर गर्मी किस बात की? ना काम की ना क्रोध की। माया पर भले गुस्सा हो, लेकिन किसी के ऊपर गुस्सा मत हो। गुस्सा तो एक ऐसी चीज है जैसे गुंबज में बैठ आवाज करो तो खुद को सुनाई देती है। गुस्सा करके खुद को हैरान करते हो, दूसरा हो ना हो, खुद को तो हम अच्छी तरह हैरान परेशान कर ही देते हैं। किसी ने कुछ रॉन्ग किया तो उसने तो किया, लेकिन मैं कहूं इसने क्यों किया, उसमें मैं क्यों हैरान हूं? मैं उसको देख देख के गर्म हो रही हूँ, गुस्सा कर रही हूँ, इसने ऐसा क्यों किया, नहीं करना था, ये तो गलत है। ऐसा सोच सोच कर बोल बोल कर कितना हैरान होते रहते हैं। दादी कहती है क्या आवश्यकता है? हर एक का कर्म, हर एक की नीचाई ऊंचाई उसे खुद ही नीचा दिखाएगी। मैं क्यों उसे कहूं कि मैं नीचा करके ही इसको दिखाऊंगी? जिसका जो कर्म है वो तो अपनी अवस्था उसको दिखा ही देगी। हम क्यों कहें किसी के लिए? मैं कल्याणकारी बाबा की बच्ची, मैं किसी को नीचा दिखाने की क्यों सोचूं? मेरी सोच को मैं इतना नीचे क्यों गिराऊं? मैं तो हूं विश्व कल्याणकारी बाप की बच्ची। गुस्से की आग खुद को जलाती, जो बनता निर्माण वह सबका पाता मान। जितना निर्माण उतना महान, और वही पाता है सबका मान। जो निर्माण नहीं वह जग में मान पा नहीं सकता। दोनों हाथ जोड़कर सिर झुकाना ये भी नम्रता है। दो हाथ बांधते माना आवाज नहीं करना, शांति से रहना है। सिर झुकाना नम्रता की निशानी है। हर एक की दुआ लेने का साधन है निर्माण बनो। जो निर्माण होते हैं उनके लिए दिल से सबकी दुआएं निकलती है।
जब कोई दुआ देता तो सिर पर हाथ होता है। अगर आप विश्व की दुआएं लेना चाहते हो तो अपने को निर्माण बनाओ। जो सबकी दुआएं पाता है वही तो आगे बढ़ता है ना, और दुआ पाना है तो उसके लिए निर्माण बनना पड़ेगा। फिर बाबा की भी अथाह दुआएं मिलेगी। रूहानी दृष्टि से देखो, देह की दृष्टि से नहीं, तो दुआ मिलेगी। मैं कहती हूँ, ओ मेरे चैतन्य देवताएं, अगर मेरी कोई भूल है तो सॉरी। देखो दादी क्या कह रही है। दादी कितनी ऊंची, कितनी महान हस्ती है, लेकिन दादी की निर्माणता देखो। दादी कहती है अगर मेरी कोई भूल हो तो सॉरी, अगर मैंने सॉरी की तो दुआएं मिल जाएगी। जिसके सिर पर दुआ नहीं उसके सिर पर रावण है। दुआएं नहीं तो दादी कहते रावण है सिर पर। एक एक की दुआ लो तो बाबा की दुआएं रहेगी और रावण भाग जाएगा। मेरा सदैव हंसता हुआ मूड रहे, मैं बाबा को देखूं तो मुस्कुराऊं। श्री कृष्ण को देखो, मुस्कुराता है तो प्यारा लगता है। अगर जोश वाला होता तो क्या प्यारा लगता? नहीं ना, मुस्कुराता रहता है इसीलिए प्यारा लगता है। मुस्कुराते हुए चेहरे वालों के चित्र को हर एक गले से लगाते, परंतु अगर मूडी होते, मूड ऑफ करते तो सीता का मुंह रावण की तरफ हो जाता। मूड ऑफ माना रावण, मूड ऑफ माना मूडमती, मूड ऑफ माना बाबा से मुख मोड़ना। कितनी सारी बातें बता दी बड़ी दादी ने। मूड ऑफ माना रावण की तरफ मुख कर लिया। मूड ऑफ का अर्थ ही रावण है, दादी तो कहती है। मूड ऑफ माना बाबा से बेमुख, मूडमती। ये सब चिन्ह है अपने को निर्बल बनाने के। बाबा को कहते हैं परम पिता। परम अर्थात ऊंचा, परम धाम निवासी। तो हम परम धाम के निवासी परम पिता के प्यारे बच्चे हैं, इसलिए इस दुनिया से परे रहो। हर एक बात हमारी दुनिया से न्यारी है। हमें तो पवित्रता का झंडा लहराना है। जिसको दुनिया असंभव कहे, ना माने, उसे संभव कर दिखाना है। ये हमारे ज्ञान की कमाल है ना। तुम कुमार नहीं सजनिया हो। क्या मैं शिव साजन को पसंद नहीं या वह मुझे पसंद नहीं जो दूसरे को पसंद कराते?
बाबा कहे, जैसे हो वैसे हो, मेरे हो। जब उसने मेरा कहा फिर हम दूसरे का क्यों बने? स्वयं भगवान ने कह दिया, तुम जो हो जैसे हो मेरे हो, तो फिर किसी और के लिए मेरापन बुद्धि में आ कैसे सकता है? हम योग द्वारा वाइब्रेशन वायुमंडल को परिवर्तन करने वाले हैं। बाबा से जितनी शक्ति लेना चाहो लो। रावण को मुट्ठी में बांध दो, अगर उसे फ्रीडम दी तो वो घर में घुस जाएगा। टेस्ट करो प्यारे बाबा को, उनके रसों को। दुनिया को टेस्ट करने की इच्छा नहीं रखो। हम बाबा के योगी बच्चे हैं। योगी का देखना, योगी का व्यवहार सब सिंपल और शीतल होता। ऐसे शीतल बनो तो अंतर्मुखी बन जाएंगे। योगी की नींद नॉर्मल होती। शरीर को पाँच छह घंटे आराम देना जरूरी है। उससे ज्यादा नींद सुस्ती की निशानी है। आठ घंटा दस घंटा हम सोते रहें, दादी ने कहा ये तो सुस्ती की निशानी है, आलस्य की निशानी है। अपने पुरुषार्थ से कभी हार्ट फेल नहीं होना, ना उम्मीद भी नहीं होना। अगर हम सच्चे दिल से मेहनत कर रहे हैं तो मेरी सफलता की मार्क्स नोट है। अगर मेरे दिल की सच्ची भावनाएं हैं तो सफलता जरूर होगी। बाबा की याद में चलते जाओ, पुरुषार्थ की नींव पक्की रखो तो सब बातें समाप्त हो जाएगी। अपने को वानप्रस्थी समझो तो सब संस्कार निर्बल हो जाएंगे। बाबा से शक्ति लेकर बलवान बनो। ईश्वरीय मर्यादाओं की रक्षा करो, यही है ब्राह्मणों की राखी। जितना हम ईश्वरीय मर्यादाओं की रक्षा करते उतना रक्षक हमारी रक्षा करता है। ईश्वरीय मर्यादाएं ईश्वर द्वारा मिली है, तो जितना उनकी रक्षा करेंगे, मर्यादाओं पर चलेंगे, तो परमात्मा जो खुद रक्षक है वो हमारी रक्षा करता रहेगा। लड़ना, झगड़ना, रोना, रूसना, चोरी करना, झूठ बोलना, जिद करना, अपनी मत चलाना, ये सब भोगियों की चाल है, योगियों की नहीं। कितनी सारी बातें बताई। लड़ना, झगड़ना, रोना, रूसना, जिद करना, चोरी करना, झूठ बोलना, अपनी मत चलाना, ये सब भोगियों की चाल है, योगियों की नहीं। कोई जिद करता है तो वो ब्राह्मण नहीं, शूद्र है।
दादी ने स्पष्ट किया, अगर जिद्दी के संस्कार हैं तो दादी कहते वो ब्राह्मण नहीं कहला सकता, वो फिर शूद्र बन जाते हैं। तो ये सब थी प्यारी दादी जी द्वारा हम सभी कैसे लाइट का क्राउन धारण करें और देह अभिमान का जो कांटों का क्राउन है उसको हम कैसे ख़त्म करें, उसके लिए बहुत सुंदर युक्तियाँ। अच्छा, ओम शांति।